जो पिछले चरण में मद्दान हुआ, अकिलेस जी स्वयम हार देख रहे हैं, बिजेपी की सरकार आने वाली है, इसलिए डिप्रेशन इस बयान से दिखाई पड़ता है, क्योंकि उत्रपदिस की चुनाओं में ये कोई रिलेवन्ट बात नहीं है, फिर भी वो बोलते हैं, तो इसका मतलब ये है कि अब वो फस्टेड हैं, चुनाओं हरने वाले हैं, इसलिए ऐसा बयान कर रहे हैं, अमिताब बच्चन आज करोडों हिंदू उस्तान में लोगों के लिए प्रतिष्ठित फिल्म एक्टर है, उनके प्रतिप बहुत सन्मान है, उसके बारे में ऐसा बोलना कोई रिलेवन भी नहीं था, उचित भी नहीं था, और दूसरा गुजरात के गधो का केंपेइन, ये पूरा गुजरात का अपमान है, समगर विश्व में बसे हुवे गुजरात योवा का अपमान है, मैं मानता हूँ कि अखिलेस जी के साथ कॉंगरेस अज उनके साथ दे रही और आज भी बयान है राउल गांदी जी का, कि हम तो सम्बंधों को और गाड करेंगे, तो इसका मतलब ये है कि गुजरात के कॉंगरेस वाले ये जवाब दे गुजरात की जनता को, उनकी माफी मांगे, और गुजरातियों का अपमान, ये दिखाई पड़ता है, गुजराती सब हर्ट है, पुरा गुजरात हर्ट है, और मुझे लगता है कि इससे कॉंगरेस को ही नुकसान होगा.